बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Electrical double layer की टोटल एनिमेटेड कॉन्सेप्ट जो है वो इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि Electrical Double Layer हम कहते किसे हैं, ये कैसे बनती है और इसमें इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल कैसे जो है वो पास होता है। तो सबसे पहले हमने एक छोटा सा कॉन्सेप्ट रखना है कि Electrical Double Layer होता क्या है। फ़र्ज़ करें ये हमारे पास कोई भी जो है वो सॉलिड सरफेस है, ठीक है। सॉलिड सरफेस जो कि हमारा इलेक्ट्रोड होता है इन एन इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, किसी भी इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में हमारे पास जो इलेक्ट्रोड होता है वो अमूमन हमारे पास सॉलिड ही होता है। इसके ऊपर कोई एक लेयर आके एब्जॉर्ब हो जाए, जैसे कि सॉल्वेंट की हो जाए, तो हम इसे कहेंगे फर्स्ट लेयर। तो फर्स्ट लेयर जो होती है ये बेसिकली आयंस होते हैं जो कि एब्जॉर्ब होते हैं ड्यू टू केमिकल इंट्रैक्शन। अब ये जो आयंस एब्जॉर्ब होते हैं ये किसी सॉल्वेंट के थ्रू होते हैं, यानी कि किसी इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू होते हैं। तो जो हमारी फर्स्ट लेयर है इसमें आयंस होते हैं जो कि केमिकल रिएक्शन के नतीजे में, केमिकल इंटरेक्शन के नतीजे में, केमिकल फोर्सेस के नतीजे में जो है वो एब्जॉर्ब होते हैं किसी भी सॉलिड सरफेस के ऊपर। अगर इसके ऊपर, इस फर्स्ट लेयर के ऊपर एक और लेयर आके एब्जॉर्ब हो जाती है तो इसे हम कहेंगे ये सेकंड लेयर है। अब सेकंड लेयर जो है इसमें भी तक आयंस होते हैं जो जो कि अट्रैक्ट होते हैं बाय कूलम्स फोर्स, जिसको हम कह सकते हैं कि वीक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी होते हैं। और इसी लेयर को हम दूसरा नाम दे देते हैं कि this is diffuse layer. अब ये लेयर चूँकि फर्स्ट लेयर के बाद आती है तो इसलिए जो फर्स्ट लेयर होती है वो इसको स्क्रीन करती है, वो इसको शील्ड करती है। तो ये एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है Electrical Double Layer का। अब Electrical Double Layer के बारे में डिफरेंट किस्म के जो है वो मॉडल दिए गए हैं, जिसमें हमारे पास नंबर पहले नंबर पे जो आता है वो Helmholtz electrical layer model है हमारे पास, दूसरा Helmholtz Perrin electrical layer model है, थर्ड हमारे पास Gouy-Chappmann जो है वो Electrical Layer Model है, और फिर Stern Electrical Layer Model है हमारे पास, और Bockris Devanthan Muller electrical layer model है। अब यहाँ पे हम जो है वो कुछ Electrical Layer Model पढ़ेंगे। उसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे Helmholtz double layer model. तो अब सबसे पहले ये हमारे पास कोई भी एक सोल्यूशन है जिसे हम इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं, और ये हमारा जो है वो इलेक्ट्रोड है, और इस इलेक्ट्रोड पर जो है वो पॉजिटिव चार्ज है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स जो है वो इस इलेक्ट्रोड से सोल्यूशन की तरफ मूव कर गए हैं, तो जिसकी वजह से इस इलेक्ट्रोड पर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। अब चूंकि इलेक्ट्रॉन जो है, कुछ आयंस जो हैं वो इस सोल्यूशन में मूव हो जाएंगे, मतलब जो पॉजिटिवली चार्ज आयंस हैं जो इस मेटल इलेक्ट्रोड में जो है वो पॉजिटिवली चार्ज आयन है, क्योंकि ये जो इलेक्ट्रोड है ये पॉजिटिवली चार्ज है, तो कुछ पॉजिटिव आयन जो है वो इस तरीके से सोल्यूशन के जाना मूव कर देंगे। अब रिजल्ट क्या होगा कि इस इलेक्ट्रोड पर पॉजिटिव चार्ज की कमी हो जाएगी।
और ये थोड़ा सा जो है वो क्या हो जाएगा, इसको थोड़ा सा जो है वो कंज्यूम हो जाएगा। तो अब हम इस कंजम्पशन पे और इसके बाद चूँकि इसके ऊपर अब इस वक्त क्योंकि पॉजिटिव चार्ज की कमी थी तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज वाले जो आयन्स हैं वो आकर एड्जॉर्ब हो जाएंगे। अब जो एड्जॉर्ब होंगे इन नेगेटिव आयन का ये जो सेंटर वाला पॉइंट है, इस पॉइंट को हम कहेंगे कि ये इनर हेल्महोल्ट्ज प्लेन है। इसी तरह से जो पॉजिटिव आयन जो सॉल्यूशन में मौजूद है वो चूंकि ये नेगेटिव, अब ये जो मेटल इलेक्ट्रोड है, सॉलिड सरफेस है, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ चुका है, तो इस नेगेटिव चार्ज की वजह से सॉल्यूशन से पॉजिटिव आयंस जो हैं वो इधर को मूव करेंगे और यहाँ पर एक सेकंड लेयर बना लेंगे। अब इस जो लेयर का सेंटर वाला पॉइंट है इसे हम कहेंगे आउटर हेल्महोल्ट्ज प्लेन, क्योंकि ये इनर बिल्कुल साथ है सॉलिड सरफेस के और ये इनर के आगे लगा हुआ है, इसलिए हम इसको जो है वो आउटर कहते होते हैं। अब बाकी आयंस भी कुछ इस तरीके से सोल्यूशन में मौजूद होंगे। अब ये जो बाकी लेयर इधर जितनी भी लेयर्स बनेगी हम इनको कहेंगे डिफ्यूज डबल लेयर। और ये जो सेंटर, जो इनर हेल्महोल्ट्ज प्लेन और आउटर हेल्महोल्ट्ज प्लेन के दरमियान जो यहाँ पे डिस्टेंस है इसे हम कहेंगे कंपैक्ट डबल लेयर के दो जो लेयर्स है यहाँ पर आकर एक दूसरे के साथ अटैच हो रही हैं, कंपैक्ट हो रही हैं। अब वाटर मालिक्यूल अगर हमारे पास हो, यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो हमारे पास जो लिक्विड है अगर वो वाटर हो तो वाटर क्या करता है, सबसे पहले हमें वाटर के बारे में पता होना चाहिए कि जो वाटर है एक तो ये पोलर है, दूसरा जो डेवलप करता है potential difference across double layer, मतलब वाटर पोलैरिटी, वाटर के पोलर होने की वजह से जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो डबल लेयर के अक्रॉस एग्जिस्ट करता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं वाटर किस चीज़ से मिलकर बना होता है, ऑक्सीजन से मिलकर बना होता है, और ऑक्सीजन पे क्या चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज। और वाटर के मालिक्यूल में दो हाइड्रोजन होती हैं और ये दोनों हाइड्रोजन जो है वो ऑक्सीजन के साथ जुड़े होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि जो हाइड्रोजन वाला पोर्शन है ये पॉजिटिवली चार्ज है और जो ऑक्सीजन वाला पोर्शन है वो नेगेटिवली चार्ज है। अब ये जो हमारे पास अगर ये सोल्यूट की शक्ल में हो, सॉल्वेंट की शक्ल में हो, इलेक्ट्रोलाइट्स की शक्ल में हो, तो ये अट्रैक्ट होगा किसकी जानब, ये कोई भी जो हमारी सॉलिड सरफेस यानी कि इलेक्ट्रोड के ऊपर। अब अगर इस इलेक्ट्रोड के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो ये हाइड्रोजन के जरिए वाटर के मालिक्यूल यहाँ पे एड्जॉर्ब होकर लेयर बनाएंगे, और अगर और अगर इस लेयर पर जो है वो नेगेटिव चार्ज हो तो हाइड्रोजन के जरिए, और अगर पॉजिटिव चार्ज हो तो ऑक्सीजन के जरिए वाटर के मालिक्यूल यहाँ पर आकर एड्जॉर्ब होंगे, और एड्जॉर्ब होने के बाद जो है वो पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो इसके अक्रॉस एग्जिस्ट करेगा। तो अब हम वाटर के जरिए बनने वाला इलेक्ट्रिकल डबल मॉडल देखते हैं कि ये हमारे पास कोई भी इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन है ये जो हमारा है ये है हमारा सॉलिड इलेक्ट्रोड और इसके ऊपर ये वाले जो येलो कलर के मैंने दिखाए हैं ये सॉल्वेंट के मालिक्यूल एड्सॉर्ब हुए हैं। सॉल्वेंट कौन सा ले रहे हैं हम? वाटर। अब इस सॉल्वेंट के मालिक्यूल में कुछ जो हैं एड्सॉर्ब स्पेसिफिकली एनाइन होंगे। ये जो रेड और आपको येलो कलर का दिखाया गया है, ये रेड जो है ये एनाइन है और जो येलो कलर का है ये वाटर के मालिक्यूल एड्सॉर्ब हुए। तो इनको हम कहेंगे कि ये सॉल्वेंट मालिक्यूल्स है, क्योंकि वाटर सॉल्वेंट है, वाटर पोलर है, इस वजह से वो इस इलेक्ट्रोड की तरफ जो है वो अट्रैक्ट होगा। अब ये वाले जो है ये स्पेसिफिकली एड्सॉर्ब एनाइन कहलाएंगे, क्योंकि वाटर के मालिक्यूल ने कुछ हो सकता है कि नेगेटिव चार्ज वाले आयन के साथ इंटरेक्ट किया हो तो वो भी वाटर जो है वो इस सतह के ऊपर एड्सॉर्ब हो सकता है। अब ये वाला जो इनका सेंटर पॉइंट है इसे हम I H P inner Helmholtz plane कहेंगे। इसी तरीके से ये पॉजिटिवली चार्ज जो आयन है ये भी इस इलेक्ट्रोड की जानिब मूव करेंगे तो ये स्पेसिफिकली जो है वो हम इसे क्या कहेंगे कि सॉल्वेटेड कटाइन। अब कहने का मतलब ये है कि अगर मेटल के सरफेस से पॉजिटिव चार्ज निकल जाते हैं सोल्यूशन के जानिब तो मेटल की नेचर हो जाती है नेगेटिव। इस नेगेटिव नेचर के ऊपर जो है वो दो किस्म के मालिक्यूल आके अटैच हो रहे हैं अगर हम water as a electrolyte use कर रहे हैं। एक तो सॉल्वेंट के मालिक्यूल और सॉल्वेंट के मालिक्यूल के साथ सॉल्वेटेड केटाइन भी एड्सॉर्ब होंगे और स्पेसिफिकली एड्सॉर्ब एनाइन भी एड्सॉर्ब होंगे। तो जो सॉल्वेटेड केटाइन है ये वाटर का मालिक्यूल, अब ये फर्ज करें कि ये केटाइन इस पर पॉजिटिव चार्ज है तो वाटर का नेगेटिव सिरा इसकी जानिब होगा, यानी कि ऑक्सीजन के जरिए वो इसको घेरे हुए होगा। तो अब ये जो सेकंड लेयर बन रही है इसको हम क्या कहते हैं, आउटर हेल्महोल्ट्ज प्लेन कहते हैं। और ये जो आ, कुछ जो है वो नेगेटिव चार्ज एनाइन जो है वो आ, इसके ऊपर वैसे डायरेक्ट एड्सॉर्ब होंगे, कुछ जो है वो स्पेसिफिकली वाटर के यानी कि सॉल्वेंट के साथ एड्सॉर्ब होकर इस सतह के ऊपर एड्सॉर्ब हो जाएंगे। अब बॉकरिस डिवेंथन मॉडल देखते हैं हम। बॉकरिस डिवेंथन मॉडल में सबसे पहले हम वही लेट करेंगे कि हमारे पास ये एक सॉल्वेंट है, ये हमारे पास एक इलेक्ट्रोलाइट है, ये हमारे पास इस तरफ जो है ये हमारे क्या है कि दोबारा से देखें इस मॉडल को कि ये हमारे पास कोई भी जो है ना वो सॉलिड सरफेस है, उसके ये हमारे पास स्फेरिकल फॉर्म में हम मॉडल ले रहे हैं कि ये हमारे पास कोई भी सॉलिड सरफेस है। अब इस सॉलिड सरफेस के ऊपर ये आकर जो ये वो जो एरो ज़ाहिर कर रहा है ये इस जानब को, अब इसके ऊपर क्या चार्ज हमने सपोज किया हुआ, क्योंकि मेटल के ऊपर से जो पॉजिटिव चार्ज है वो कुछ सॉल्वेंट की जानिब मूव कर जाएगा, तो इस मेटल की नेचर जो है वो नेगेटिव है। तो ये जो एड्सॉर्ब आयन है ये वाले, ये किसके है, ये सॉल्वेंट के हैं। सॉल्वेंट जैसा कि हमने पीछे क्या सपोज किया हुआ है वो वाटर, और इसका ये जो हेड है ये पॉजिटिव चार्ज को ज़ाहिर करता है और जो टेल है वो इसकी नेगेटिव चार्ज को ज़ाहिर करती है। तो अब देखें ये हमारे पास कोई पॉजिटिव आयन है, तो अब ये जो टेल है चूँकि नेगेटिव को ज़ाहिर करती है तो ये इसकी जानिब वाटर जो है वो इस तरीके से कोई भी हमारा जो पोलर सॉल्वेंट है वो इस तरीके से मिलकर एक सॉल्वेटेड केटाइन बना लेगा। अब ये जो सॉल्वेटेड केटाइन, इसको हम हाइड्रेटेड केटाइन भी कहेंगे, और इसी तरह ये नेगेटिव है तो वाटर के मालिक्यूल जो है वो इसको पॉजिटिव टर्मिनल से यानी कि पॉजिटिव सिरे से इसको घेर लेंगे। अब इसको जो घेरा हुआ है वो ऑक्सीजन ने घेरा हुआ है, इसको जो घेरा हुआ है हाइड्रोजन ने घेरा हुआ है। इसको हम कहेंगे कि ये हमारे पास हाइड्रेटेड एनाइन है। अब ये हाइड्रेटेड केटाइन और हाइड्रेटेड अनाइन ये भी इस सतह के ऊपर आके एड्जॉर्ब हो जाएंगे। जो केटाइन होंगे वो डायरेक्ट एड्जॉर्ब होंगे। इसकी वजह क्या है? क्योंकि ये जो मेटल की सरफेस है that is negatively charge, क्योंकि ये नेगेटिवली चार्ज है तो ये पॉजिटिव आकर यहाँ पर अटैच होते जाएंगे। इसी तरीके से और सॉल्वेंट के मालिक्यूल इसी तरह से ये जो पॉजिटिव वाले आयन है ये आकर इधर जुड़ते जाएंगे और यूं जो है वो फिर एक लेयर बन जाएगी। अब ये बाकी सॉल्वेंट के मालिक्यूल जो है वो पूरे जो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में वैसे के वैसे ही हैं। अब इसी तरह से मज़ीद ये हमारे पास जो हाइड्रेटेड कटायन है ये इसी जानिब मुड़ते जाएंगे, जिससे पोटेंशियल करंट जो है वो डेवलप होगा। और ये वाला जो प्लेन होगा, चूँकि जो पहली लेयर एब्जॉर्ब हुई है, इस प्लेन को हम क्या कहेंगे? इनर हेल्महोल्ट्ज प्लेन। अब ये जो दूसरी जो हाइड्रेटेड केटाइन पर मुश्तमिल लेयर है इसे हम क्या कहेंगे? आउटर हेल्महोल्ट्ज प्लेन। और ये जो दरमियान में लेयर बचती है इसे हम कहेंगे स्टर्न लेयर। और ये जो बाकी जितना भी है सारा एरिया इसको हम क्या कहेंगे? डिफ्यूज़ लेयर। तो होपफुली आपको ये कुछ ना कुछ हेल्पफुल ज़रूर लेक्चर में हुआ होगा किस तरीके एक electrical double layer जनरेट होती है। अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जज़ाकल्लाह, अल्लाह ताला आपके और मेरे इल्म में इजाफ़ा फ़रमाए।